नमस्कार दोस्तों नव भारती परिवार में आप सबका स्वागत है आज मैं आपको राष्टे सिक्षानिती 1986 के सुझाओं के बारे में पढ़ाऊंगी आपने पिछले वीडियो में देखा था कि 1968 राष्टे सिक्षानिती के कुछ तत्वों को पूर रूप से क्रियांदित न 1986 आई राष्टे सिक्षानिती जब 1986 आई उस समय भारत के प्रधान मंत्री थे राजीव गांडी और राजीव गांडी ने 1985 में जितने भी राज्जों के मुख्य मंत्री थे उनका एक सम्मेलन बुलाया और उस सम्मेलन में सभी से राइली और जनवरे 1986 में गोशना की गई की राजीव गांडी के द्वारा गोशना की कि भारत के लिए एक ऐसी सिक्षानिती लाई जाएगी जो भारतिय नागरिकों को को नाइतिक सामाजिक और राजनेतिक द्रस्टि को उन में विक्सित कर सके इसे लिए राश्टिय शिक्षानिती 1986 में आई अब राश्चे सिक्षा निती 1986 में विकलांग बच्चों की सिक्षा के लिए क्या सुझाओ दिने आप सब जानते हैं बच्चों हमारे भारत में आज inclusive education दी जा रही है समावेशी सिक्षा दी जा रही है हर बच्चे को सिक्षा एकी तरह की एकी विद्याले में सिक्षा उप्लग्द करवानी है तो राश्चे सिक्षा निती ने वी इस बात को स्विकार किया है कि विकलांग बच्चों को सब के जीवन में समनवेता लाना आप सब को पता है राश्चे सिक्षा निती 1986 का एक प्रमुकुद्दिश्यता सब के जीवन में समनवेता लानी है और विकलांग बच्चा इस समाज के साथ अनुकुलन तब ही हो सकता है जब वे सामान्य वालकों के साथ पढ़े सामान्य गति वीडियो में बच्चा भाग ले तो ही वो बच्चा क्या कर सकता है समर्ण बे इस्तापित कर सकता है अब बात आती है सामान्य विकास यह को अवसर देना विकलांग बच्चा है चाहे वो शारेरी कुप से हो चाहे वो मांसिक रूप से विकलांग हो अगर उसको इस्कूल में सैक्षिक अवसर समान रूप से उपलब दें आप सब जारते बच्चों कि अगर कोई बच्चा सारी रिक रूप से इकलांग है तो हो सकता है कि वो बच्चा प्रतीभा साली हो तो वो बच्चा अगर प्रतीभा शाली है लेकिन अगर उसको सेक्षिक आउसर नहीं मिला तो क्या होगा वो समनवेता हासिल नहीं कर पाएगा सामान्य बालकों के साथ अगर वो नहीं पड़ेगा तो अपनी योग्यता और शंक्ता का विकास नहीं कर पाएगा तो राश्टी सिक्षाली ती उन्नी सो छियासी ने कहा कि विकलांग बच्चों को भी सामान्य विकासे तू आउसर उपलब्द होने चाहिए आप सब जनते हैं अगर बच्चा एकी स्कूल में पड़ेगा तो उसमें सामान्य बालकों के साथ पड़ेगा तो सामान्य सोच भिक्सित होगी बच्चे में जो लीन बावनाती वो दीरे दीरे समागत हो जाएगी और बच्चे ने साहस गए आपने विश्वास में गद्धी होगी क्योंकि वो मानने लग जाएगा कि मैं सामानने वालत से कमजोर नहीं हूँ निशुल्क आवास सुविधा आप सब जानते हैं बच्चों कि कई बच्चे ऐसे हैं जो सारीरिक और मांसिक रूप से पूरी तरह से गंभीर विमारी से घ्रस्त है तो उन बच्चों के लिए निशुल्क आवास ये सुविधा हैं उपलग्द करवानी चाहिए ये हमारी व्याускe प्रस्क्ट्शन मान लो सारीरी ग्रूप से विखलांग गया मांसिक रूप से विखलांग गया अधिगं समर्थी वाला बालक है अपवंचित बालक है तो अगर उनको व्यास सा इक प्रस्ट्रिक्षन दिया जायएगा और ऐसे प्रशिशिक्त अध्यापकों के द् तो वो बच्चा समन्यता मसिल कर पाएगा तो जो विकलांग बच्चे उनको व्यावसा एक प्रसिक्षन प्लब्द करवाया जाना चाहिए और अध्यापक जो उनको पढ़ा रहे हैं उनको भी प्रसिशिक्त किया जाना चाहिए स्वैचिक प्रियास विकलांग बच्चों के लिए ना केवल सरकार बल्कि जन्ता को भी स्वैचिक प्रियास किये जाने चाहिए आप जानते हैं कई श्वेम से भी संगटन ऐसे हैं जो निशुल्क चिकित्स के कैम्प का आयोजन करते हैं मेडिकल कैम्प का आयोजन करते हैं ताकि ये सचिक प्रियासों के अंदरगत आते हैं सामान्य बालकों के साथ सिक्षा जो मैं आपको बता रही थी बच्चो क्या कि राष्टे सिक्षानिती 1986 कहती है कि गंबी रूप से जो विकलांग नहीं है जो हलके रूप में विकलांग बच्चे है उन बच्चो को सामान्य बालकों के साथ सिक्षा उपलब्द करवानी चाहि तो ये विकलांग बच्चों की सिक्षा के लिए राष्टे सिक्षानीती उन्निस उचियासी में सुझाव दिये बच्चों पहला सबके जीवन में समन्यता लाना, सामान्य विकास ये तु आउसर देना, साहस वे आत्म विश्वास में व्रद्धी करना, निशुल्क वे आवास वीदा उपलब्द करवाना, व्यावसारी प्रसिक्षन वे अध्यापक प्रसिक्षन प्रदान करना, स्वेंशेवी संगतनों के द्वारा विकलांग बच्चों के लिए स्वेचिक प्रियास करना, सामान्य वालकों के साथ सिक्षा विकलांगों को प्रदान करना, इस राष्टिय सिक्षानिती का मुक्य धेता, और राष्टिय सिक्षानिती में ये सुजाव दिये गे, दूसर यहां के जो बालक है इन बालकों को बहुते हैं बच्चों अप्वन्चित बालक जो सैक्षिक अवसर उपलब्द नहीं होने के कारण पाठे क्रम में पिचड़ जाते हैं अन्य सामन्य बालकों से पिचड़ जाते हैं क्योंकि उनको धंके विद्याले नहीं मिलते पढ़ाने वाले टीचर्स अच्चे नहीं हैं माता पिता के पास में इतनी इंकम नहीं है कि उनको उच्च सिक्षा प्रदान कर सके तो इन अल्प संक्यकों की सिक्षा की व्यवस्ता होने चाहिए जैसे कोटारी सिक्षा आयोगने बच्चों को दी जाने चाहिए यह यहां पर यह एह क्यरा है राष्ट्य सिख्षानी प्रसिक्षानी छाहिए इनके लिए निश्च्छrek चात्रवासों की व्यवस्ता की जानी चाहिए और इनके आसपास जो है विद्याल इस्तापित करवाहे जाने चाहिए यह कहती है आपकी राष्ट्री सिक्षानी की इस्तापना की जाने चाहिए और इन प्रसिक्षन सर्स्ताबु को सरकार के द्वारा अनुदान दिया जाना चाहिए इसके अलावा सिक्षकों के वेतन, बत्ते, सेवाशर्टे, पदोनती, आदिस सभी तै होनी चाहिए और अच्छे होने चाहिए पदोनती के अवसर उपलब्द होने चाहिए ताकि सिक्षक जो है आसानी से तरीके से इस समाज में अपने आपको अनिकुलित कर सके और अच्छे से बच्चों को पढ़ा सके तो उनको वेतन, सेवाशर्टे और पदोनती के नियम तरीके से बनाए जाने चाहिए उनके लिए नियम और उपनियमों की व्यवस्ता होनी चाहिए ये आपकी राष्टी सिक्षानिती उनिस सो चिनासी कहती है फिर आता है बच्चों आपका क्या एस राष्टी सिक्षा कारिक्रम मैंने पिछले वीडियो में भी इसके बारे में बताया था कि हमारे बारत में टैन प्लस तू प्लस त्री की व्यवस्ता की गई टैन जो होगा वो माद्यमिक इस्तर ये है आपका उच माद्यमिक इस्तर और ये है आपका इसनातक इस्तर ये तीन इस्तरों पर सिक्षा प्रदान की जाएगी और माद्यमिक और उच माद्यमिक दो इस्तर जो है वो माद्यमिक इस्तर के बना दिए एक जैसी सिक्षा प्रणाली होगी पैन के तर इस्तानिय भार्षा में सिक्षा दिया जाएगा और आपके इसनातक इस्तर पर प्रदान की जाएगी एक जैसी सिक्षा प्रणाली समस्त भारत में लागू करवाने के पीछे सबसे बड़ा जो योगदान है वो है राष्ट्य सिक्षानिती फिर आता है बत्रों ऐसी वैसी की सिक्षा वो ही है जो अनुसुची जाती अनुसुची जन जाती के जो बच्चे हैं उनको लिए व्यावसाई का सिक्षा होने चाहिए उनके लिए शुल्क में कमी होनी चाहिए उनको अच्छे से अध्यन सामगली उपलब दोनी चाहिए इस् इस्त्री और पुरुष दोनों को समान माना जाना चाहिए और इस्त्री सिक्षा के लिए विशेश प्रियास के जाने चाहिए आसपास उनके विध्याले स्तापित होने चाहिए लड़कियों को परिवैन की सुविधा उपलब दोनी चाहिए छात्रवती सुविधा उपलब द प्रशिक्षन संस्तानों की स्थापना की जाने चाहिए व्यावसाइप प्रसिक्षन इन लड़कियों को प्रदान किया जाना चाहिए यह इस्तरी सिक्षा के बारे में सुझाओ दिया रास्टे सिक्षानिती उनिजसोच्षी में फिर आता है बच्चो पुर्वबालिया वसता सिक्षाव की औहुए कstarter कर रहा है और तेल वहाँ पर कम से कम दो अध्यापक होंगे और ये बात हमारा RTE Act 2009 भी ये बात कहता है आपका Operation Blackboard जो आया 1987 में वो भी यही बात कहता है कि प्रात्मिक इस्तर पर जोगी विद्याले होंगे वहाँ पर कम से कम दो क्या होंगे पीचर होंगे इसके बात ये कहता है कि प्रात्मिक इस्तर पर जो सिक्षा बच्चों को उप्लग्द करवाई जारी है उसको निशुल्क किया जाना चाहिए हर बच्चे को सिक्षा उप्लग्द होनी चाहिए प्रात्मिक सिक्षा का सार्व भूमी करन करना चाहिए निशुल्क और अनिवार ये सिक्षा का प्रावदान होना चाहिए ये कह रहा है कि 1990 तक 11 वर्स तक के जितने भी बच्चे हैं उनको निशुल्क और अनिवारिये सिक्षा प्रदान की जानी चाहिए और 1905 में तक 15 वर्स तक के जो बच्चे हैं उनको निशुल्क और अनिवारिये सिक्षा प्रदान की चाहिए ये कह रहा है आपकी रास्टिये सिक्षा लेती 1986 इसके अलावा जो पुरू बात्यवस्ता सिक्षा के बारे में कहा कि 14 वर्स तक के बच्चे जो है वहाँ पर नामांकन और टहराओ को सुमिश्चित किया जाना चाहिए एक किलोमेटर के दाइरे पर प्रात में और दो किलोमेटर के दाइरे पर उच्छ मात्ने में आपकी राष्ट्य सिक्षानिती 1986 कह रही है कि विध्याले जो है एक किलोमेटर के दाइरे में होगा तब ही हर बच्चा सिक्षित होगा कोई बच्चा लक्षर नहीं होगा तो यह पुरू बाल्यवस्ता सिक्षा के बारे में कहा और कहा कि सारीनिक दंड नहीं दिया जाना चाहिए क्या कहा सारेनिक दंड किसी भी बच्चे को नहीं दिया जाना चाहिए यह हमारी कौन सी यह हमारी राष्ट्य सिक्षानिती 1986 कहती है और यह भी कहती है कि जो बच्चे जो इलाके पिछड़े हुए हैं और विध्याले में प्रवेश्तों ले लेते हैं लेकिन उनकी गर की आलकी दीड नहीं होने के कारण माता पिता का नतारात्मक रहाय बच्चों में हीन भाहना का विकास कई ऐसे कारण होते हैं कि बच्चा नामंकित होने के बावजूद वहां पर अधलन नहीं कर पाता है तो उन बच्चों के लिए अलग से सिक्षा की व्यवस्ता करना ये राश्टे सिक्षा मीती 1986 ने सुझाव दिये थे कि जो बच्चे प्रात्मिक सिक्षा नहीं कर गहन कर पा रहे हैं या बाद में सिक्षा गहन करने आ रहे हैं उनको भी स्कूल में एड्मिशन दिया जाना चाहिए और जो बच्चे नहीं पड़ पा रहे हैं वहाँ पर अनुपचारिक सिक्षा केंद्रों की स्ताप्टा दी जानी चाहिए ये कहरा है राफ्ता राश्टी सिक्षा नीती 1986 इसके अलावा कहरा है मुल्यों की सिक्षा नीती 1986 कहती है कि बच्चों को मुल्यों की सिक्षा दी जान चाहिए दया परोग का एक दूसरे के सास है योग समन विता सामाजी गतिविदियों में भाग लेना ये सारे गुणों का विकास जो है सिक्षा के माध्यम से बच्चे में किया जाना चाहिए तब ही हम अच्छी सिक्षा दे पाएंगे ये कहना है आपका राष्टिय सिक्षान कि कहती है किसी भी बच्चे को फेल मत करो किसी भी बच्चे को फेल मत करो अंकों के आधार पर परिक्षा परणाम को डिसाइड नहीं करके ग्रेडिक प्रणाली को स्टार्ट किया जाना चाहिए किसी भी बच्चे को फेल नहीं किया जाए उसको ग्रेड दी जाए सतत समक्र मुल्यांकन होना चाहिए लगातार बच्चे का मुल्यांकन किया जाना चाहिए परिक्षा प्रणाली जो एक सिमित पाट्टे करम तक सिमित है उसको विस्तरत किया जाना चाहिए ये हमारी व्रास्टी सिक्षालिती उन्निस सो चिनासी ने सुजाव दिया था कि परिक्षा प्रणादी में बदलाव करना चाहिए सतत समग्र मुल्यांकन किया जाना चाहिए अंकों के इस्तान पर बच्चों को ग्रेडिंग प्रणादी के मात्यम से अंक दिये जाने चाहिए फिर आता है नवोदे विद्याले ग्रामी चेत्र के जो प्रतिवाशारी बच्चे हैं उनको नवोदे विद्यालों में एडमिशन दिया जाता है और 75 परसेंट जो बच्चे होते हैं वो ग्रामी निलाकों के होते हैं और नवोदे विद्यालों में एक टियाई हिस्सा होता है आपका किसका महिलाओं का होता है इसमें S.C.S.T. इनको भी एडमिशन के लिए आरक्षन उपलब दोता है ये नवोदे विद्याले C.B.S.C. से संबद होते हैं नवोदे विद्याले आवाशी विद्याले होते हैं निशुल्क आवाशी विद्याले होते हैं जिन में माता पिता से किसी भी प्रकार का वेवसुल नहीं किया जाता है बिना पैसे के प्रतीवाशानी बच्चा आराम से सिक्षा ग्रेंड कर सके उच्छ सिक्षा प्राप्त कर सके अपनी युग्यता वे शम्ता का विकास कर सके तो इसी के लिए आयाक का नवोदे विध्याले तो नवोदे विध्याले आपकी राश्ची सिक्षाले की 1986 की देन मानी जाती है उसके बाद मात्यमिक शिक्षा का व्यावसाई करन यह आपके पोठारी आयोग में दी यह बात कहीं थी कि स्कूली इस तरपर 30% बच्चों का व्यावसाई करन व्यावसाई स्कूल को ले जाने चाहिए और उच्छ चिक्षा में 50% बच्चों को व्याव 1990 तक 10% बच्चों को व्यावसाइक सिक्षा प्रदान की जाएगी और 1945 में तक 25% माध्यमिक स्तर के जो विद्व्याले हैं वहां पर vocational education बच्चों को दी जाएगी व्यावसाइक सिक्षा दी जाएगी ताकि बच्चा जब इसना तक सिक्षा प्राउस कर ले तो उसको रोजग रिपलब दो सके इसके लिए माध्यमिक सिक्षा के व्यावसाई करण का सुझाओ दिया आपकी राष्टे सिक्षा निती उसके बाद आपका कार्या नोगो सही बात बच्चो माध्यमिक इस्तर पर बच्चे को हस्त कोशल प्रसिक्षन वाद विवाद करती होगी ता या कुछ ऐसे कोशल बच्चे में विक्सित किये जाएंगे कुछ उनको ऐसा व्यावसाई प्रसिक्षन दिया जाएगा कुछ ऐसी समश्य उसको दी जाएगी कुछ ऐसी एक्टिविटी उससे या गटिविटी उससे करवाई जाएगी ताकि उसे कार्य का अनुबव हो और यही कार्य का अनुबव उसको आगामी जीवन में कहां आ सके तो इसके लिए कारिया अनुबव पर जोड़ दिया आपनी राष्टिय सिक्षानिती 1986 में Activity Based Learning पर जोड़ दिया आपनी राष्टिय सिक्षानिती 1986 में पुस्तकों की गुणवत्ता सही बात है बच्चों पुस्तक गुणवत्ता को होना बहुत ही जरूरी है अगर बच्चे को अच्छा अधिगम करवाना है बच्चे को knowledge देनी है ज्यान देना है अनुसंदान के कारियों में उसी रुची उत्पन करनी है रटने की प्रवर्ती को कम करना है समझने की पद्दती को आगे करना है पुस्तकों की गुनवत्ता का होना बहुत ही आपने बच्चो नाम भी सुना होगा गांधी जी ने एक योजना दीती बच्चो वर्दा योजना और इस वर्दा योजना जो कि मात्मा गांधी ने दीती इस वर्दा योजना में कहा गया कि ग्रामीन शेत्र के बच्चों को हस्त कोशन प्रसिक्षन दिया जाना चाहिए हाथ के कोशन का दरी बनाना है चर्खा चलाना है खादी उद्योग है अचार बनाना है दरियां बनाना है क्राप्त आइटम बन और एक ऐसे विश्विद्याले बनाए जाए ताकि उनको इस तरह के हस्त कोशल में पारंगत किया जा सके प्रसिशिक्त किया जा सके उच्छे सिक्षा और खुला विश्विद्याले आप सब जानते हैं बच्चों की हर अनुसंदान कारे बढ़ रहे हैं बच्चा माध्यमिक स उच्छ इस तरपर जा रहा है तो उच्छ सिक्षा के इंडरों की स्थापना की जाने चाहिए और लेकिक दूरस्त जो इलाके हैं वहां पर बच्चे डिग्री प्राप्त नहीं कर पाते तो उनके लिए 15 शार के मात्यम से डिग्री उपलब्त करवाने के लिए इनू जो साह प्रदार करने की पाद इंद्रा गांधी ओपन युनिवर्सिटी जो की 1985 में इस्ताफित हो चुकी थी उसको सहायता उप्लब्द करवाना राश्टिय सिक्षालीती 1986 का मुख्य धे था उपादी रोजगार है संबदता एवं राश्टिय परिक्षन सेवा मतलब यह है कि बीटेक आया बीबीए आया बीसी आया कुछ ऐसी डिग्रियां बच्चे को प्लाव्ट की जाए ताकि वो उस विशे में पारंगत हो सके उस कोशल में जैसे आप जानते ह डिग्री दी जाती है मेकेनिकल इंजिनियरिंग की अलग प्राविदी की सिक्षा डाक्टर्स की अलग-अलग जो डिग्रियां प्रदान की जा रही है उनके लिए कुछ ऐसे सेंटर होने चाहिए या जो उनको सिक्षा उपलग्द करवा रहे हैं या उनको स्छेत्र में अन प्रावड सिक्षा जो पढ़ नहीं पाए जो पढ़ना चाहते हैं उन 15 से 35 साल तक के जो लोग है उनको सिक्षा उपलग्द करवाई जाए ताकि भारत में कोई भी निरक्षर ना हो इसके लिए प्रावड सिक्षा के इंद्रों की स्थापना की जाए फिर आता है प्रादय प्रावड्योगी की तक्निकी एजुकेशन बच्चे को अवेलेबल खरवाई जाए क्योंकि अगर देश का आर्थी फिकास करना है लोगों के जीवन इसतर को उचा करना है तो प्रावड्योगी की और प्रबंद सिक्षा पर जोड़ दिये जाने चाहिए अनुसंदान कारे करवाने चाहिए ऐसे विश्य विद्यालों का प्रबंद्न करने के लिए बड़े संस्थान की इस्तापना की जाने चाहिए यह कह रहे है आपकी राश्री सिक्षानिती 1903 तो राश्री सिक्षा निती ने क्या क्या सुझाव दिये इसके बारे में हमने इस वीडियो में का विकलांग बच्चों की सिक्षा के लिए सुझाओ दूसरा अल्प संक्यकों की सिक्षा के लिए सुझाओ तीसरा सिक्षकों के वेतन सेवा और पदोनती के संबन में सुझाओ चौथा दास्टी सिक्षा कारिकरम 10 प्लस 2 प्लस 3 की यवस्ता, स्ट वे एस्टी के लिए व्यावसाइक प्रसिक्षान, इस्त्री सिक्षा, पुरुबाद्य यवस्ता के लिए दो अध्यापक होने चाहिए, 1990 तक 11 वर्स तक को निशुल्क और 1904 में तक 15 वर्स तक के बच्च को मुल्यों की सिक्षा दी जाए, परिक्षा प्रणाली में सुधार किये जाए, प्रतिवाशाली ग्रामीर बच्चों के लिए नवोदय विध्याले बोले गए, माध्यमिन सिक्षा के व्यावसाई करन की बात कही, कार्या नुभाव पर जोड़ दिया, पुस्तकों की गु रास्ट्य परिक्षन सेवा संस्तानों की स्थापना की जानी चाहिए, प्रोड सिक्षा इंद्र बनाए जाने चाहिए, प्राध्योगी की एवं प्रबंध सिक्षा पर जोड दिया जाना चाहिए, ऐसा कहती है हमारी रास्ट्य सिक्षा नीति, आप चाहते हैं बच्चों की पहले वाले वीडियो में आपने रास्टे सिक्षा नीती का में क्या-क्या चीजे आती है, इतने अध्याय आते हैं और आवशक्ताइं पड़ी, इस वीडियो ने आपने सुझाव पड़ी, देखो बच्चो, रास्टे सिक्षा नीती 1986 ने सिक्षा के प्रारूप के चार अंग बताये हैं कि सिक्षा का प्रारूप कैसा होगा, सिक्षा किन किन चीजों को समाहित करते हुए सिक्षा दी जाएगी, उसके बारे में का किताबी धाचे को बदलना, मतलब यह है, सिक्षा ऐसी होनी चाहिए, जिसमें किताबी धाचे क को बदलन दिया जाए फुस्तके ज्यान के अलावा भी बच्चे को अन्य कार्यानवव की सिक्षा दी जाए प्रसिक्षन दिया जाए सामाजिक दाइप में सिक्षा ऐसी होनी चाहिए जो हर बच्चे को सामाजी कालता हैं जो परंप्रागत रूढियों का निपदारा करती हो भारत को विकास्थी लवस्ता की ओर धकेलती हो भारत को आधुनिक बनाती हो, भारत में आय विशंता को कम करती हो, ऐसी सिक्षा होनी चाहिए, जाती वेद को कम करती हो, सभी बालतों को एक समान मानती हो, ऐसी सिक्षा होनी चाहिए, इसके अलावा सिक्षा ऐसी होनी चाहिए, जिसमें टेक्नोलोजी का यूच दिया जाए, परमप्रागत सिक्षन पद्धतियों के स्तान पर आधुनिक सिक्षन पद्धतियों कोशलो सिक्षन ग्यू आग्यो विविन अनुसंदान कार्यों का सैयोग लेकर के सिक्षा पदान की जानी चाहिए ये कहती है आपकी राष्टे सिक्षानिती उन्निसोचियां से तो राश्टिय सिक्षा निपी के प्रावुप में चार तक्वों को समाई किया गया है पहला किताबी ढाचे को बदलना दूसरा सामाजिक दाईक को ध्यान में रखना तीसरा सिक्षा ऐसी हो जिसमें सामाजिक परिवर्तन की बात नहीं हो सिक्षा ऐसी हो जिसमें तक्नीकी परक द्रश्टिकोर को अपनाया गया हो ये सिक्षा का प्रारूप सिक्षा का धाचे की बात कहिए आपकी रास्ट्य सिक्षानिती उन्नी सो च्छियां से में नेक्स वीडियो में हम रास्ट्य सिक्षानिती के प्रस्ताओं रास्ट्य सिक्षानिती के उद्दिशों के बारे में डिस्कस करेंगे आप चाहते हैं मैं इसी तरह से आपके लिए वीडियो बनाती रहूं तो आप नव बारती स्टेडी सर्कल चैनल को सब्सक्राइब करें मे कि ये शॉर्ट प्लोर्स आपके ना केवल बियर सेकंडियर बलकि सीटेट, रीट इन एक्जामों के दर्ष्टिकोरों से भी काफी लाग दाइक होंगे तो आप चाहते हैं मैं इसी तरह से वीडियो बनाऊं तो आप नव बाढ़ती स्टडिस सर्कल चैनल को सब्सक्राइब कर करिस्नाप तो इसब्सक्राइब को सब्सक्राइब को सब्सक्राइब प्ल Elizabeth